सारे वड़ोजरा के संगीत फ्रेमियों को मेरा बार बार प्यार भार नमशकार मैं आभारी हूँ मेखदूत मेलोडीज का जिन्होंने आज ये कारे करम रखा और मेरे गीत स्टेज पर अच्छे अच्छे कलाकारों से प्रेजेंट कराए वड़ोजरा शेहर में मैं आया हूँ पहली बार आभारी हूँ आपका मुझे दिया है इतना प्यार दो ओरते पुलिस सेशन एक ओरत अपनी सहीली को लेकर गई तो ओरते पुलिस सेशन गई ओरत ने जाकर रिपोर्ट लिखाई पुलिस सेशन में के इस्पेक्टर साथ मेरा हजबन खो गया मेरा मिया खो गया मैं बहुत देर से जून रही हूं मिलने रहा इस्पेक्टर ने पूछा भाई उसका हुलिया बताओ कैसा था अगर मिलेगा तो हम तुमको मतब फोन कर देंगा अपरा फोन नमर दे तो तो उसने चारीफ करने चुरू की कि मेरा हजबन गोरा सुन्दर बड़ी बड़ी आँखे लंबा सफेज सूट पैना हुआ और टाई लगाई हुई बड़ा सुन्दर है वो हीरो जैसा लगता है खो गया है क्या करूं दो घंटे से मैं परिशान हूं इंस्पेक्टर लिगा ठीक है हमने नोट कर लिया सारा उसका हुडिया अब मिलेगा तो हम आपको खबर देंगे टेलिफून पर दोनों औरतें बाहर निकली जिसने रिपोर्ट लिखाए थी उसकी सहरी ने इसको डाटा बाहर निकल कर कैने जोटी तेरा पती तेरा मिया काल काना बड़ा बसूरत तू इतनी तारीफ करें थी उसकी तो आइस्ता से कहती है खो गया तो खो गया नहीं तो ठीक मिलेगा कुछ लतीफे मुजिकल होते हैं जिन में गाने इनवार्डर होते हैं एक हजबन वाइफ समंदर के केनारे बांबे में फिलाट साहम का शाम के वक्त बैठे हुए थे दोनों ने चायवाई की पहले रखी हुई हजबन को बड़ा मूड आया कहने डार्लिंग एक गाना सुनाओ ना कुछ देब को इतना अच्छा समाह है शाम का समंदर सामने बड़ा चाट् पास्वी है एक गाना सुना हो सिन जो फिलाटक आपं ऑपयतर अच्छा गाती आप सुनाओ न वियू घया लिड़िस्वस्ट विचारी केमीस हो गई गहने लगई लगई चाना सुनने में है और फॉरेट में होता है रोमी गाना सुनने से पहले husband बड़े खुश थे लेकिन जैसे दीजे कऊ द समय किया और में शूरू किया और प्रफेशास कर दिया गाने लगी भईया मेरे राकी के बंदन को निहाना भईया मेरे के बंदन को निवाना विया मेरे वे ओ, husband मुह लटका कर सुन रहे थे, देखेगा सारा जमाना, जमाना भाया मेरे, राकी के बंदन को निभाना, भाया मेरे, जैसे तैसे, मिया ने पूरा गाना सुना, गाना सुनने के बाद, बीबी कहने रही जाल नी, देखे, मेरा गाना तो हो गया अब आपका तरन है, बहल चलो चले माँ, सपनों के गाउं में, तारों से दूर कहीं, फूलो की जाउं में, चलो चले माँ लतीफ यह से उपिंस में गाने इन्वाइब होते हैं, अभी मैं एक गाना यह जो किश्वर भाई मेरे साथ बहुत गाने बचाए हैं उन्होंने, मैंन गाने, मैंन गाना गाउं तो मेरे साथ में बचाना, तो वो यह में बचाएंगे, और वो गाना, नेक बात मैं आपको कहना चाहूंगा, माफि चाहूंगा इसलिए, कि 1997 में, 1997 में मेरा हार्ट का उपरेशन हुआ, और आइसी यू में लेट साइड पर पर परलेलिटिक तो मेरे पाउं में पाउं तो बच गया, हाथ भी एक्सरसाइज से बच गया, फिजिए तरफी से, लेकिन मुमेंट अभी भी कम जोर है, इसलिए मैं कीबोर्ड मगाया, हर्मनीम नी बजाया है, मैंने, हर्मनीम ने बजा रहा है, और साथ-साथ गले पर भी असरुआ तो मै मैंने गाना जरा कम कर दिया, उससे पहले बहुत अच्छा गाता था मेरे बहुत सारे फिल्मी गाने, मैं फिल्में गाये मेरे गाने हैं, एक फूल दो माले में अपने सुना होगा, किसमत के खेलने राले मेरे भाईया, मेरा गाया हुआ था टाइटल साओं, और भी बहुत स सुनाता हुए, ए मेरी जोरह जबी, फिल्वक्त तु अभी तक है हसे और मैं जवान, तुछ गुर्बान मेरी जान, मेरी जान ये शोग या ये बात पूरी, जो तुझ में है कही नहीं दिलों को जीतने का पूरी, जो तुझ में है कही नहीं मैं तेरी, मैं तेरी आपं में पा गया-गया दो जान मुझा जल भी दिश्ट कि मारूम नहीं तो बीतर है सिफ और में जवाँ तिक गुर्बान मेरी जान मेरी जान तुमी जे बोल जानि मं जो मुझ को रा के बोलते तु धड़कनों में आज भी शराभी रूँ नहीं जो बोलते तो घड़कनों में आज भी शराबी रंग जोग दे ओ सनम ओ सनम मैं तेरा आज के जाब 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 जोर जबी तुभी मालूम नहीं तुभी अग है से और मैं जवान तुभ कुर्बान मेरी जान मेरी जान अबीजी जोर जबी तुक तुक मानूनी तुक तुक तक हैसी हमर में जवाद तुक तुर्वान में जीजाई में जीजाई मैं थोड़ा समय और नूँगा आपका कुछ बातें ऐसी में बताऊंगा जो आप तक नहीं पहुंचती हम लोग कैसी कैसी मुसीबतें कैसी कैसे इंसिडेंस हमारे साथ होते हैं मैंने हमेशा कहा है कि हमारा जो म्यूजिक रूम है वो किचन है खाना जब टेबल पर बनकर आता है तो लोग बड़े खुशी से बड़े मज़े से एंजॉय करते हैं तारीफ करते हैं बहुत अचा खाना है इसे जैसे गाना रिकार्ड करके जब रिकार्ड होकर जब लोग सुनते हैं बहुत तारीफ करते हैं कि गाने कितने पॉपुलर हुए बहुत ज़्यादा मुझे खुशी होती है कि जो गाने मैंने आज से पहतारीफ साल पहले पचास साल पहले बनाए वो आज भी लोगों को पसंद हैं बड़ी खुशी होती जानकर मेरा पहला गाना था जब मुजिक आप रिकॉर्ड पर सुई मजब रखें तो गाने का मुजिक क्या है गाना था चंदय मौमादूर के इसके पास गाना शूर होता है चंदा मामा दूर के इसके पकाएं दूर के आप खाएं धाली में मुने को देखाली में चंदा मामा दूर के इसके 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 पास गाना था में लोग कहते हैं लोगों ने कहां आपका घाना बहुत पॉपुलर है आजकल मेरे मुजिक था चंदा हमाँ दूर के का बिगिनी मुजिक वह गाना बहत पॉपलर हो गया एक दो तेन चार पाउच का सब्सके तो मैंने बताया कि कुछ मुजिक की बात मेरे साथ शखिल साब आते थे हमाँ के अपने जयात साफ लोन ए olan गाति ज्ञासृरिस अधित, सुन आपको इस बस तुनाने का है कि आपको इसकूर्णा रोज मेरे पास आते से रफीज साथ आठ बजसे नौ बजसे शिकिल साथ आते से एक बिंद मेरे श्कील साथ कपकड़ा। मैं कि शिकीज साब यह हुसन के पीछे क्यों पड़ गए हैं वह ले क्यों क्या हुआ है आप ने मेरे साथ कम से कम चार गाने तो मुझे याद है जो आपने लिखे हैं चौरदमी का चांद हो या आफ ताव हो हुसन वाले तरह जवाब नहीं जाने बाहर हुसन तरह बेशाल है हुसन ने चार से मुझे शरुमाया है तेरी सूरत ने कद भड़ाया है मैं लोकर चार गाने तो मुझे याद जाने आफने यह लिएuchen में और भाई इज्जात से मुहबद है इज्जात से मुहबद है मौत भी आजाय तो उसे गले लगा नूँ मैं नगया क्यों well that मौत अता आता नहीं आती हैं, मत से इसलिए महब्ध है, के मौत आता नहीं है, आती है, I find not that." एक दिन मने फिर पकराश हिद्साड़ के मैंने अच्छी घ़द्साड़्साब रात को मैं फिल में एक साव गदल का रहे थे, बड़ी अच्छी गदल थी, बोलुष कहा थे कि मेरे फसाने में क्या बात पाई जाती है कि सुनते उन्हें नींद आई जाती है वो अपनी मस्त निगाहों को कुछ नहीं कहते हमें शराब की तोहमत लगाई जाती है वो अपनी मस्त निगाहों को कुछ नहीं कहते हमें शराब की तोहमत लगाई जाती है क्यों अपनी जान के पीछे पड़े हो परवानों क्यों अपनी जान के पीछे पड़े हो परवानों ये शम्मा रोफ जलाई बुझाई जाती है ये तो रोफ जलती बुझ लिए तुम क्यों अपनी जान दे रहो बोले इसके आगे मैंने कि इसके आगे याद इतनी निशारियात थे आपको सुना दिये बोले अच्छी गजलिज का एक एक शेयर मुझे भी आ रहा है मैंने के लिख आदे देओर्वा ये मैंने कंटहाने लगे मैंने के और इसके मैंने Analytics अचे और करा मैंने अर्क जाँ आगे हमारे हमीद को सुनाई जाती deh हमारे हमारी नज़ हमीद को सुनाई जाती है बोले कि आपकी अपने हore और लिख झाई कि शकील दूरिया मंजिल से ना उमीद नहो अब आई जाती है मेरे फसाने में क्या बात पाई जाती है कि सुनते सुनते उन्हें नीद आई जाती है ये शकील साब का डौर था